नमस्कार दोस्तों, जय श्री महाकाल। आज के इस वीडियो में हम पशुपति व्रत करते वक्त हमसे कोई गलती न हो या हमने व्रत किया है, हमारी मनोकामना पूर्ण नहीं हो पा रही है, तो क्या हम कोई गलती तो नहीं कर रहे हैं, तो उससे संबंधित कुछ हम जानकारी, कुछ बातें देखेंगे कि हमें ये व्रत कैसे करना चाहिए, इसमें क्या गलतियां हमसे हो जाती हैं। देखिए, सबसे पहला बिंदु कि जब भी हम शिव जी के मंदिर जाते हैं पशुपति व्रत करते वक्त, तब हम जो जल चढ़ाते हैं शिव जी पर, जल से अभिषेक करते हैं, उस समय हम मंत्र बोलते हैं ओम नमः शिवाय या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हमें पशुपति जी का भी नाम एक बार लेना चाहिए, उनका मंत्र एक बार बोलना चाहिए, ऐसा शिव पुराण में वर्णित किया गया है, क्योंकि हम पशुपतिनाथ का ही व्रत कर रहे हैं। ओम पशुपतिनाथाय नमः। दूसरा बिंदु ये है कि आप एक ही मंदिर में पांचों व्रत पूर्ण, पूर्ण करिए। पहले से ही आप देख लीजिए कि कौन सा मंदिर मेरे लिए जाने के लिए सुलभ है, मैं कहाँ जा सकता हूँ, तो उसी मंदिर में आप अपने पांचों व्रत पूर्ण करिए। मंदिर एक ही होना चाहिए। तीसरा, जब आप भगवान पर अक्षत अर्पित करते हैं, चाहे वो प्रतिदिन कर रहे हों, चाहे वह आप उद्यापन के समय कर रहे हों, अक्षत यानी कि आपका चावल खंडित नहीं होना चाहिए, पूर्ण चावल आपको लेना है, आखा चावल आपको लेना है। आपको पशुपति व्रत का उद्यापन पांचवें दिन करना है। शाम के समय जब आप जाएं, पांचवें दिन शाम के समय जब आप जाएं, तब आपको करना है। उद्यापन कैसे करना है इसका वीडियो मैं अपलोड करूंगी, आप ज़रूर देखें। नेक्स्ट ये है कि आप सभी जिस दिन आप पशुपति व्रत करें, आपको नमक का सेवन नहीं करना है, फलाहार का सेवन करें। शाम को जब आप खाना खाएं उसमें आप नमक खा सकते हैं। उसके बाद आपको जब आप दिया प्रज्वलित करते हैं, जब आप शिव जी से मनोकामना कर, शिव जी के सामने प्रार्थना करते हैं, उस समय आपको अपनी मनोकामना बोल देनी है शिव जी को कि आप क्या चाहते हैं, आपके मन में क्या है। नेक्स्ट ये है कि आपके घर में मान लीजिए चार जनों ने पशुपति व्रत किया है, तो जब आप चारों जने पूजा करने जाए, सबकी थाली अलग-अलग होनी चाहिए, सबका प्रसाद अलग-अलग होना चाहिए। अलग-अलग का मतलब अलग-अलग पात्र में होना चाहिए। प्रसाद भले ही एक बनाया हो, लेकिन उसका पात्र अलग-अलग होना चाहिए, सबकी थालियां भी अलग-अलग होनी चाहिए। आप वो प्रसाद जब घर पे लेकर आएँ तो अपना प्रसाद आप ही खाएं। सबसे पहले खाना खाने के पहले आपको प्रसाद ही खाना है, अपना प्रसाद आपको खाना है, किसी और को नहीं देना है। और आप जो प्रसाद तैयार कर रहे हैं, आपने जो भी प्रसाद बनाए हैं, मान लीजिए आपने हलवा बनाया है, खीर बनाई है, कुछ मिठाई बनाई है, तो जो प्रसाद बनाया है वो आपको शिव जी के नाम से बनाना है और सारा प्रसाद एक पात्र में इकट्ठा करके आपको शिव जी के लिए लेके जाना है।
ऐसा नहीं कि आप ज़्यादा बना लेते हैं, फिर ये इतना शिव जी के लिए ले जाएंगे, बाकी बचा हुआ घर में ये खा लेंगे वो खा लेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। सारा प्रसाद हम शिव जी के नाम से बनाएंगे, शिव जी के लिए हमें सारा प्रसाद लेके जाना है। तो ये छोटी छोटी सी बातें हैं जिसका ध्यान हम नहीं रखते हैं तो हमारी मनोकामना भी पूर्ण नहीं हो पाती है। श्रद्धा रखिए, नियमों का पालन करिए तो भगवान शिव आपकी मनोकामना ज़रूर पूरी करेंगे। तो इसी प्रकार इस वीडियो में मुझसे बोलने में, आपसे सुनने में कुछ गलती हुई हो तो भगवान महाकाल हमें क्षमा करें। धन्यवाद।